अध्याय एक, भाग दो, प्रीमियम कूपन का उपहार, audio book by millionaireminds. क्योंकि यह कहानी एक आम कैदी के रूप में मेरे अनुभव पर आधारित है, इसलिए यह बहुत ज़रूरी हो जाता है कि मैं पूरे गर्व से ऐलान कर दूँ कि शिविर में केवल कुछ आखिरी सप्ताहों को छोड़कर मुझे किसी डॉक्टर या मनोवैज्ञानिक के रूप में काम पर नहीं रखा गया था। मेरे कुछ सहकर्मी किस्मत वाले रहे जिन्हें शुरुआत से ही ऐसे पद मिल गए और वे बंदियों को रद्दी कागज़ के ढेर से बनी बैंडेज लगाकर प्राथमिक चिकित्साएँ ही देते रहे। मैं तो कैदी नंबर एक लाख उन्नीस हज़ार एक सौ चार था और मेरा अधिकतर समय रेलवे पटरियों के लिए खुदाई करते हुए और पटरियाँ बिछाते हुए बीतता था। एक बार मुझे एक बहुत बड़ा मुश्किल काम सौंपा गया था। मुझे अकेले ही सड़क के नीचे से वाटरमैन के लिए सुरंग खोदनी थी। आखिर मेरी कड़ी मेहनत रंग लाई और 1944 में क्रिसमस से ठीक पहले मुझे उपहार स्वरूप तथाकथित प्रीमियम कूपन दिए गए। ये कूपन उस निर्माण कंपनी की ओर से दिए गए थे जिसके पास हमें गुलामों की तरह बेच दिया गया था। कंपनी की ओर से शिविर अधिकारियों को प्रतिदिन हर कैदी के लिए एक निश्चित धनराशि का भुगतान किया जाता था। कंपनी का एक कूपन पचास फैनिंग या एक डच सिक्के के बराबर पड़ता था और हर कूपन के बदले छः सिगरेट ली जा सकती थी। अक्सर वे कूपन उनकी अंतिम तिथि निकलने के बाद ही दिए जाते थे, इसलिए उनका कोई मोल नहीं रह गया था। लेकिन मैं दो असली कूपनों का मालिक भी बन गया था, जिस पर मुझे बहुत बड़ा गर्व था। उन दो कूपनों के बदले में बारह सिगरेट ली जा सकती थी, पर इससे भी अहम बात यह थी कि उनसे बारह सिगरेट के बजाय बारह कटोरे सूप भी मिल सकता था। भूख से हमेशा तड़पने वाले हम बंदियों के लिए बारह कटोरे सूप का लालच एक बहुत बड़ी बात थी। दरअसल धूम्रपान की खास सुविधा तो केवल कापोस को ही मिली हुई थी, जिन्हें साप्ताहिक कूपनों के साथ उनका पूरा राशन दिया जाता था। अगर कोई बंदी किसी वर्कशॉप या गोदाम में काम करता था तो उसे भी कभी-कभी खतरनाक काम करने के बदले में कुछ सिगरेट इनाम स्वरूप में दे दी जाती थी। इस मामले में केवल वही लोग अपवाद थे जो अपने जीने की आस छोड़ चुके थे और अपने अंतिम दिनों का पूरा आनंद लेना चाहते थे। हम जब भी किसी साथी को उसकी अपनी सिगरेटों से भंडार को फूंकते हुए देखते तो यह बात आसानी से समझ जाते थे कि उसने अपने जीने की आस छोड़ दी थी और जीने की आस को एक बार यूँ छोड़कर उसे दोबारा पाना बहुत मुश्किल या लगभग नामुमकिन सा हो जाता है। अगर कैदियों के अनुभव और निरीक्षणों से तैयार सामग्री का अध्ययन किया जाए तो यह देखा जा सकता है कि बंदी शिविर के लिए बंदियों के मन में पैदा होने वाली प्रतिक्रिया के तीन चरण होते थे। पहला, उसे शिविर में भेजे जाने का चरण, दूसरा, बंदी शिविर में मग्न होने का चरण और तीसरा, उसके आज़ाद होने के बाद का जीवन।
अगर आप पहले चरण के लक्षण की बात करें तो वह बहुत हैरत अंगेज था। हालात ऐसे होते थे कि शिविर में दाखिल होते समय हर बंदी लगातार सदमों का सामना करता था। मैं आपको अपने ही दाखिले से जुड़े सदमे की मिसाल देता हूँ। काफिले की दास्तान। पिछले कई दिनों से करीब 1500 बंदी चौबीसों घंटे सफ़र कर रहे थे। रेलगाड़ी के हर डब्बे में 80 कैदी यात्रा कर रहे थे। सभी कैदियों को उनके सामान के ऊपर ही लेटना पड़ता था, जो कि उनकी बची कुची निजी संपत्ति कही जा सकती थी। रेलगाड़ी के डिब्बे कैदियों से इस तरह ठुसे हुए थे कि केवल खिड़कियों के ऊपरी हिस्से से ही दिन के प्रकाश की हल्की सी झलक मिलती थी। हर कैदी इसी उम्मीद में जी रहा था कि वह गाड़ी उसे किसी हथियार बनाने वाले कारखाने की ओर ले जा रही है, जहाँ उसे एक बंधुआ मजदूर की तरह काम करना होगा। हम यह भी नहीं जानते थे कि अभी तक हम सिलेसिया में हैं या पोलैंड पहुँच गए हैं। इंजन की सीटी का स्वर ऐसी करुण व तीखी पुकार जैसा लगता था, मानो गाड़ी यात्रियों के बोझ तले दबाकर कराह रही हो, जबकि यह गाड़ी अपने यात्रियों को एक विनाश की ओर ले जा रही थी। इसके बाद गाड़ी किसी बड़े स्टेशन के पास शिटिंग करने लगी। उत्सुक सहयात्रियों में से कोई चिल्लाया, यहाँ एक संकेत दिखाई दे रहा है, आश्विज। उस एक क्षण में मानो सबके दिल की धड़कन थम सी गई हो। आश्विज, यह नाम तो सबके लिए गैस चैम्बर, शवदाह व बंदियों के सामूहिक हत्या का दूसरा नाम था। आखिरकार वह गाड़ी धीरे धीरे लगभग सकुचाते हुए आगे बढ़ी, मानो अपने सहयात्रियों को जितना हो सके आश्विज के भयानक नतीजों से बचाना चाह रही हो। दिन की हल्की उजास के साथ हमें गाड़ी में से एक विशाल कैंप की चार दीवारें में लगी तारें दिखाई देने लगी। मीलों मील तक लगी कटीली तारें, वॉच टावर्स, सर्च लाइट्स और फटेहाल कपड़ों में इंसानी आकृतियाँ। हम नहीं जानते थे कि वे दिन के धुंधले उजाले में धुंधलाती हुई सीधी वीरान सड़कों पर पैदल चलते हुए जाने किस ओर जा रही थी। वहाँ से चीखने चिल्लाने और आदेश के अंदाज में बस्ती सीटियों के स्वर भी सुने जा सकते थे। हम नहीं जानते थे कि उनका क्या मतलब था, पर मेरी कल्पना शक्ति कहती थी कि बहुत से लोग फांसी की तख्तों पर झूल रहे हैं। मुझे डर तो लग रहा था, पर मैंने खुद को संभाल लिया, क्योंकि अब तो हमें हर जगह ऐसे ही भयंकर दृश्यों और अनुभव का गवाह बनना था। आखिरकार हमारी गाड़ी मंजिल पर जा पहुँची। पहले पहल छाई खामोशी के बाद चारों ओर से आदेश के तीखे स्वर गूंजने लगे। असल में तो यह एक शुरुआत पर थी, क्योंकि अब तो हमें शिविरों में ही रहते हुए लगातार उन तीखे और कठोर सुरों से मिल रहे आदेशों को दिन रात सहन करना पड़ता था।
वे स्वर ऐसे थे मानो कोई शिकार अपनी आखिरी साँसें गिन रहा हो, पर इस स्वर में एक अजीब सी कठोरता थी। एक ऐसे आदमी का सुर जिसे दिन रात इसी तरह चिल्लाना पड़ता हो, एक ऐसे आदमी का सुर जिसकी बार बार हत्या कर दी गई हो। बंदी शिविरों की ओर। अचानक रेलगाड़ी के डब्बे अपने चिरपिरे शोर के साथ खुले और कुछ बंदियों का जत्था भीतर घुस आया। वे धारीदार वर्दी में थे, उनके सिर मुंडे हुए थे, लेकिन वे दिखने में बहुत हट्टे कट्टे थे। वे सभी यूरोपियन भाषा बोल रहे थे, जिसमें लगभग एक निश्चित मात्रा में हास्य भी शामिल था, जो हमें ऐसे हालात में बहुत ही घिनौना लग रहा था। जिस तरह डूबते इंसान के लिए तिनके का सहारा भी बहुत होता है, उसी तरह मेरे मन में छिपे आशावाद ने इसी सोच को बढ़ावा दिया। ये कैदी दिखने में भले चंगे लगते हैं, सही सलामत हैं और आपस में हँसी मजाक भी कर रहे हैं। कौन जाने, शायद मुझे भी उनके जैसा ही कोई पद सौंप दिया जाए। मनोरोग चिकित्सा में एक निश्चित अवस्था होती है जिसे मौत की सज़ा रद्द होने का भ्रम के नाम से जाना जाता है। जिस व्यक्ति को प्राणदंड दिया जाना है, वह अपनी मृत्यु से ठीक पहले यह भ्रम पाल लेता है कि शायद उसे आखिरी पल में माफ़ी मिल जाए और उसकी मौत का हुक्म वापस ले लिया जाए, जिस तरह हम फिल्मी पिक्चरों में देखते हैं। हम सब भी इसी तरह आशा की डोर को थामे रखते हैं और आखिरी पल तक यही मानते रहते हैं कि हमारे साथ कुछ भी बुरा नहीं होगा। हमारे डब्बे में घुस आए लाल लाल गालों और गोल चेहरे वाले कैदियों को देखकर हमें भी हौसला मिल रहा था, लेकिन भला तब हम यह कहाँ जानते थे कि वे सब बंदी एक ऐसे चुने हुए खास वर्ग से थे जो कई वर्षों से प्रतिदिन स्टेशन पर आने वाले बंदियों को इसी तरह शिविरों में ले जाने के लिए काम करते थे। वे नए आए हुए बंदियों व उनके सामान का जिम्मा भी उठा लेते थे। इस सामान में लोगों के पास रखी दुर्लभ वस्तुएँ तथा तस्करी किए गए जवाहरात भी शामिल होते थे। युद्ध के आखिरी वर्षों में आश्विज निश्चित रूप से यूरोप के विचित्र स्थानों में से रहा होगा। वह सोना, चांदी, प्लेटिनम व हीरे आदि के अनूठे भंडार सिर्फ विशाल गोदामों में ही नहीं, बल्कि एसएस अधिकारियों के हाथ में भी रहते थे। एक के बाद एक सदमा। रेलगाड़ी से उतारकर पंद्रह सौ कैदियों को एक ऐसे छोटे से बाड़े में ठूंस दिया गया जिसमें शायद मुश्किल से दो सौ कैदियों की जगह रही होगी। भूख और सर्दी के मारे जान निकल रही थी। वहाँ किसी का लेटना तो दूर, इतनी भी जगह नहीं थी कि हर कोई फर्श पर उकड़ू होकर बैठ भी सके। पिछले चार दिनों से हर बंदी के लिए पाँच औंस डबल रोटी का टुकड़ा ही पेट भरने का साधन था।
तभी मैंने सुना कि शेड का एक बहुत बड़ा बंदी अधिकारी एक सदस्य के साथ हीरे और प्लेटिनम से जुड़े टाई पिन के लिए मोल तोल कर रहा था। अधिकतर सौदेबाजी शराब के लिए ही होती थी, जिसे वे श्रेप्स कहते थे। अब मुझे यह तो याद नहीं है कि एक गे शाम मनाने के लिए भरपूर मात्रा में श्रेप्स जुटाने के लिए कितने हज़ार अंकों की ज़रूरत थी, लेकिन मैं यह जानता था कि लंबे समय से वहाँ रह रहे इन कैदियों का शराब के बिना गुजारा नहीं होता था। ऐसे हालात में उन्हें खुद को शराब के नशे में झोंके रखने के लिए कौन दोषी ठहराया जा सकता है? कैदियों का एक दल ऐसा भी था जिसे एसएस के लोग भरपूर मात्रा में शराब दिया करते थे। ये वही लोग थे जिन्हें गैस चैम्बरों व शवदाह गृहों में काम करने के लिए नियुक्त किया गया था और जो अच्छी तरह जानते थे कि एक दिन उन्हें नए व्यक्तियों के लिए यह जगह खाली करनी होगी और फिर वे मजबूरी में अपनाई गई जल्लाद की इस भूमिका को जारी रखने के बजाय स्वयं ही इसके शिकार हो जाएँगे। हमारे काफिले के साथ आए हर कैदी के मन में अब भी यही गलतफहमी थी कि वह किसी तरह बच जाएगा और अब भी सब कुछ ठीक है। हमें एहसास तक नहीं था कि इसके बाद कैसे कैसे भयानक अनुभव हमारा इंतज़ार कर रहे थे। उस समय हमें यह भी पता नहीं था कि पर्दे के पीछे का अर्थ क्या हो सकता है। हम वहाँ घट रही सभी घटनाओं से बिल्कुल अनजान थे। हमसे कहा गया कि अपना सामान गाड़ी में ही छोड़कर कतारें बना लें। स्त्री और पुरुष की दो कतारें एक बड़े एसएस अधिकारी के आगे से गुजर रही थी। आज मुझे वह दिन याद करके हैरानी होती है कि कैसे मैंने अपने कोट के अंदर अपना झोला छिपाने का साहस कर लिया था। मेरी कतार के पुरुष एक एक कर अधिकारी के आगे से निकल रहे थे। मुझे एहसास हुआ कि अगर अधिकारी ने मेरा थैला देख लिया तो यह मेरे लिए खतरनाक हो सकता है। मैं अपने पिछले अनुभव से जान चुका था कि वह कम से कम मुझे धक्का मारकर नीचे तो धकेल ही सकता था। मैंने सहज होने का प्रयास करते हुए अपनी कमर सीधी की ताकि उसे मेरी पीठ का भार दिखाई ना दे। अब मैं उसके ठीक सामने था। वह एक लंबा और दुबला पतला आदमी था जो अपनी बेदाग वर्दी के साथ बड़ा चुस्त दुरुस्त दिखाई दे रहा था। एक लंबी यात्रा के बाद गंदे और फटाहाल कपड़ों में खड़े हम बंदियों की तुलना उसकी छवि से बहुत अलग दिखाई दे रही थी। उसने अपने बाएँ हाथ से दाईं कलाई को आराम का सहारा देते हुए चेहरे पर एक बेपरवाही का भार ओढ़ रखा था।
उसका दायां हाथ उठा हुआ था और वह अपने हाथ की एक उंगली से बंदियों को दाईं या बाईं ओर जाने का संकेत देता जा रहा था। हम में से किसी को भी इस बात का जरा भी अंदाज़ा नहीं था कि उस आदमी की उंगली के संकेत के पीछे कौन सा भयानक अर्थ छिपा हो सकता है, जो केवल दाएँ या बाएँ जाने का ही संकेत दे रही थी। उसके अधिकतर संकेत बाईं ओर के लिए ही थे। अब मेरी बारी थी, तभी कोई मेरे कान में धीरे से बोला कि दाईं ओर भेजने का अर्थ है बंदी को काम के लिए चुना जाना, जबकि बाईं ओर उन रोगियों व बंदियों को भेजा जा रहा था जो काम नहीं कर सकते थे। ऐसे सभी बंदियों को एक विशेष शिविर में भेजा जाता था। मैं इंतज़ार नहीं कर सकता था कि सभी घटनाएँ क्रमानुसार सामने आएँगी। उनमें से बहुत सी घटनाएँ तो पहले ही घट चुकी थी। मैं अपने थैले के भार से बाईं ओर जरा झुका हुआ था, लेकिन स्वयं को सीधा रखने की भरपूर कोशिश भी कर रहा था। एसएस के अधिकारी ने मुझे हिचकिचाहट से देखने के बाद अपने दोनों हाथ मेरे कंधों पर रख दिए। मैंने भी होशियार दिखने की भरपूर कोशिश की। उसने मेरे कंधे पकड़कर तब तक घुमाए जब तक मेरा चेहरा दाईं ओर नहीं मुड़ गया। फिर उसने मुझे उसी दिशा में भेज दिया। आपका यह Audiobook यहाँ तक सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अब हम अगले भाग में यह देखेंगे कि लेखक का शिविर में पहला दिन कैसा रहा।
हरे रामा हरे रामा राम रामा हरे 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 कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्णा हरे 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 रामा हरे रामा राम रामा हरे हरे।